दोस्तों, हमारी आँखें प्रकृति की सबसे अनमोल देन है। इनकी वजह से ही हम आसपास की छोटी से छोटी चीज से लेकर दूर ब्रह्मांड में मौजूद विशालकाय ऑब्जेक्ट देख पाते हैं। हालाँकि पृथ्वी से दूर ब्रह्मांड की चीजें देखने में हमारी आँखें उतनी सक्षम नहीं हैं जितना कि आज के आधुनिक टेलीस्कोप। जटिल संरचना होने के कारण हम अपनी आँखों को एक जीवित दूरबीन तो कह सकते हैं, पर इसकी अपनी कुछ कमियाँ हैं। सीमित आँखों की पुतलियाँ और उनका आकार, लेंस और मांसपेशियों के चलते हमारी आँखें एक हद से ज्यादा बारीक और दूरी नहीं देख सकती। पर अगर कोई आधुनिक सभ्यता जिसकी आँखों का आकार इतना ज्यादा हो कि वो हमारी पृथ्वी की बराबरी करे, तो उसके लिए यह ब्रह्मांड कैसा नजर आएगा? अगर हमारी आँखों की का आकार पृथ्वी जितना हो जाए तो ये हमें ब्रह्मांड में क्या क्या दिखा सकता है? क्या ब्रह्मांड को देखना हमारे लिए एक खेल बन जाएगा या इसमें में भी कोई खतरा है? आइए जानते हैं। देखने की क्षमता बढ़ जाएगी। जाहिर सी बात है कि जब आंख का आकार पृथ्वी के बराबर होगा तो उसके अंग जैसे कि प्यूपल, आयरिस, कॉर्निया और रेटिना भी कई गुना बढ़ जाएँगे, जिससे हमारे देखने की क्षमता भी कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगी। किसी भी टेलीस्कोप की रेजोल्यूशन यानी उसकी बारीक इमेज लेने की क्षमता इस बात पर निर्भर करती है कि उसका मिरर का आकार कितना बड़ा है। जितना बड़ा उसका साइज होगा, उतनी ही उसकी लाइट को जमा करने की क्षमता बढ़ जाएगी। जितना ज्यादा टेलीफोटो लेंस का साइज होता है, उतना ही ज्यादा वह किसी इमेज को क्वालिटी खराब किए बिना ही कई गुना ज्यादा जूम कर सकता है। निश्चित है कि हमारी पृथ्वी के बराबर की आँखें भी ऐसा कर पाएँगी। जब तक हमारी आँख के लेंस में कलर डिस्टॉर्शन या कोई और दोष नहीं होगा, तब तक हमें ब्रह्मांड में मौजूद चीजें काफी साफ दिखाई पड़ेंगी। समस्या हमें लाइट से होने वाले डिफ्रैक्शन इफेक्ट से रहेगी, जिसकी वजह से हमें वो चीजें एक सीमा के बाद धुंधली दिखाई देने लगेंगी। दरअसल जब लाइट तरंग की तरह व्यवहार करती है तो वह वस्तुओं के कोनों से मुड़ने लगती है। यह मुड़ाव या बेंड हमारे लेंस के डायमीटर पर निर्भर करता है। अगर हम किरण प्रकाशिकी की तकनीक का सहारा लें तो हमें पता चलेगा कि हमारी पृथ्वी के आकार वाली आंख का रेसोल्यूशन करीब 50 करोड़ गुना ज्यादा बढ़ चुका होगा। यह आंकड़ा काफी हैरान कर देने वाला है। यदि यहाँ आंख के लेंस की डिफ्रैक्शन लिमिट को शामिल कर लें तो हम उस आंख से मंगल ग्रह पर ठोस और पैटर्न वाली चीजों में भी आसानी से फर्क निकाल सकते हैं। मंगल पर मौजूद किसी अंतरिक्ष यात्री की सभी चीजें आप बारीकी से देख सकते हैं और साथ ही हमारे चंद्रमा पर रखी हुई किसी भी किताब के अक्षरों को आप बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं। खास बात यह है कि ब्रह्मांड के फैलाव होने की वजह से होने वाले रेडशिफ्ट के बावजूद भी हमारी आँखें कई प्रकाश वर्ष दूर मौजूद आकाशगंगा को भी सफाई से देख पाएँगी। वातावरण में मौजूद हवा के चलते अक्सर लाइट के पार्टिकल मुड़ने और विकृत होने लगते हैं, जिससे हो सकता है कि उन्हें देखते हुए हम उनकी बारीक चीजों को न देखें।
एक बात और चौंकाने वाली है कि पृथ्वी जितने आकार वाली आँखें jameswebb स्पेस टेलीस्कोप के बराबर भी काम कर सकती हैं। अडैप्टिव ऑप्टिक्स की मदद से आप चाहे तो किसी और आकाशगंगा में मौजूद पृथ्वी जैसे ग्रह को भी देख सकते हैं। अल्फा सेंटोरी तारे के ग्रह की जमीन और वहां का वातावरण देखने में ये आंखें आपके लिए कारगर साबित हो सकती हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि अभी के जो आधुनिक टेलीस्कोप हम प्रयोग करते हैं, उनमें खुलने का आकार पृथ्वी के बराबर वाली आंखों से काफी छोटा होता है, इसलिए पृथ्वी के आकार वाली आंखें लाखों प्रकाश वर्ष दूर मौजूद आकाशगंगा की बारीक चीजों को देखने में दिक्कत दे सकती हैं। ऐसे में क्या ये आंखें हमेशा बनी रहेंगी? ये बड़ा ही रोमांचक होगा कि उस वक्त आप अपनी इन आंखों से बड़े बड़े सुपरमैसिव Blackwhole, क्वासर, ब्लेजार और न्यूट्रॉन स्टार और उनकी जेट स्ट्रीम को अपनी आंखों के सामने देख सकेंगे। पर यह आपके लिए तब सबसे बड़ा खतरा बन सकता है। जैसा कि आप जानते हैं कि ब्रह्मांड में लगातार विस्फोट होते रहते हैं, जहां खतरनाक ऊर्जा से भरी हुई तरंगें हमेशा निकलती रहती हैं। हो सकता है कि इन बेहद ऊर्जा वाली तरंगों को देखते ही आप अंधे भी हो जाएं। दरअसल संभावना यही कि तब आपको ब्रह्मांड में हर जगह असीमित प्रकाश से भरे हुए तारे देखने को मिलेंगे, जिनकी एनर्जी पृथ्वी के आकार की आंखों का रेटिना पूरी तरह से जल सकता है। जाहिर सी बात है कि इतनी बड़ी आंखों की फोकसिंग पावर काफी ज्यादा होगी, जो हमारे सूर्य की रोशनी को इतना फोकस कर लेंगी कि ये सीधा आपकी आंखों को खत्म कर सकती है। हो सकता है कि ब्रह्मांड के नज़ारे का अद्भुत आनंद लेने से पहले ही ये आंखें अंधे हो जाएं। अब ऐसे में तो यही समझ आता है कि ब्रह्मांड को देखने का काम हमें इन टेलीस्कोप पर ही छोड़ देना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे। धन्यवाद।